दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका देश नीति पर। महाराष्ट्र चुनाव के तारीखों का ऐलान हो गया है। 20 नवंबर को महाराष्ट्र में एक फेज में चुनाव है, 288 सीटों पर चुनाव है और महाराष्ट्र चुनाव तय करेगा कि दिल्ली की कुर्सी पर नरेंद्र मोदी कब तक बैठे रहेंगे, पीएम की कुर्सी मोदी के पास कब तक रहेगी। और महाराष्ट्र चुनाव में बड़ा खेल चुनाव आयोग ने भी कर दिया है। 20 नवंबर को चुनाव है, 23 नवंबर को नतीजे आएंगे और 25 नवंबर को कार्यकाल समाप्त होने जा रहा है। यानी सरकार बनाने के लिए महज एक दिन बचेगा और इस एक दिन में खेला करने की पूरी तैयारी चुनाव आयोग बीजेपी के लिए कर दिया है। क्या हो सकता है एक दिन में, इसका खुलासा खुद वरिष्ठ पत्रकार अशोक वानखेड़े जी आज के इस एपिसोड में करेंगे। साथ में आपको बता दूं कि आज हम इस बात पर चर्चा करेंगे कि जो खबरें आ रही है कि महायुति गठबंधन यानी भारतीय जनता पार्टी, शिंदे वाली शिवसेना और अजित पवार वाली एनसीपी के बीच, इन तीनों पार्टियों के बीच सीट बंटवारे को लेकर के जंग छिड़ी हुई है। ये उसे गाली दे रहा है, वो उसे गाली दे रहा है। ऐसे में सबसे बड़ा नुकसान शिंदे गुट वाली शिवसेना और अजित पवार वाली एनसीपी के चलते भारतीय जनता पार्टी को बड़ा नुकसान झेलना पड़ेगा। और नरेंद्र मोदी और शाह, मोदी की गारंटी, ये सब कुछ को महाराष्ट्र चुनाव से बॉयकॉट किया जाएगा। आरएसएस भारतीय जनता पार्टी का साथ देने वाली है या साथ नहीं देने वाली है, इसका भी खुलासा आज के एपिसोड में हो जाएगा कि आखिर आरएसएस मोहन भागवत क्या लोकसभा चुनाव की तरह नरेंद्र मोदी के सर से हाथ खींच लेंगे। बड़ा खुलासा आज के इस एपिसोड में होगा, तो आखिर तक वीडियो में बने रहिएगा। बिना देर करे सीधा अशोक वानखेड़े जी का मैं रुख करती हूँ। तो वानखेड़े जी, स्वागत है आपका देशनीति के मंच पर फिर एक बार हमारे साथ जुड़ने के लिए। महाराष्ट्र और झारखंड चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, लेकिन महाराष्ट्र में लोकसभा चुनाव के दौरान भारतीय जनता पार्टी का इतना खराब प्रदर्शन रहा, उसे देखते हुए क्या आपको लगता है कि भले ही हरियाणा भारतीय जनता पार्टी जीत गई हो, महाराष्ट्र चुनाव बीजेपी या महायुति के लिए जीतना क्या मुमकिन है?
देखिए, एक बात तो तय है कि हरियाणा के नतीजों ने भारतीय जनता पार्टी के वर्कर्स में एक बूस्टर डोज का काम किया, वही कांग्रेस के कार्यकर्ता हतोत्साहित हुए। मैं हमेशा कहता हूं कि कांग्रेस जब भी भाजपा के सामने आमने सामने होती है, कांग्रेस का प्रदर्शन बुरा होता है। ये बहुत बुरा लगता है कांग्रेसियों को भी जब मैं ये कहता हूं, लेकिन कांग्रेस को कभी तो आत्मावलोकन करना होगा, कभी तो ये देखना होगा कि हम बीजेपी के सामने जब अकेले लड़ते हैं तो क्यों मार खाते हैं। लोकसभा में कांग्रेस के पास 100 सीटें हैं, 99 उन्होंने जीती है, एक इंडिपेंडेंट सांगली वाला जो कांग्रेसी था वो आने से 100 हो गए।
अब आप देखिए, सौ में से दस राज्य है, कर्नाटक, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, गुजरात, आसाम, उत्तराखंड और हिमाचल। इन दस राज्यों में जहां कांग्रेस और बीजेपी बिल्कुल आमने सामने, वहां कांग्रेस का स्कोर जो है वो 28 सीटों का है सौ में से। राजस्थान की सीटें मैं नहीं मानता और राजस्थान की मैं आधी सीटें भी मानूं, क्योंकि राजस्थान की सीटें कैसी मिली सबको पता है। और राजस्थान में वाकई दम होता अशोक गहलोत में तो अपने बेटे को जितवा के लाते। तो जो तीस सीटें भी पकड़े हमने इनको, तो बाकी सत्तर सीटें जो है वो कभी स्टालिन के भरोसे, उद्धव के भरोसे, शरद पवार के भरोसे, अखिलेश के भरोसे, तेजस्वी के भरोसे, ये उधार के सिंदूर पे टिकी हुई पार्टी हो गई है। इसका आत्मावलोकन करना होगा। करीब करीब 170 सीटें हैं इन दस राज्यों में। इन दस राज्यों में 170 सीटों में से कांग्रेस 50 सीटें भी ले आती, 70 सीटें भी ले आती, तो केंद्र का परिदृश्य अलग होता। तो इंडिया गठबंधन ने काम तो अच्छा किया, लेकिन किसने किया? रीजनल पार्टीज ने किया। कांग्रेस सिर्फ डबल डिजिट एक राज्य में आई, महाराष्ट्र में। 2019 में महाराष्ट्र में एक सीट थी कांग्रेस के पास। अब जाके जब वो उद्धव और शरद पवार के साथ मिल गए तब जाके वो तेरह हो गई। बाकी सभी राज्यों में कांग्रेस सिंगल डिजिट पे है और कांग्रेस का बहुत ही बुरा परफॉर्मेंस। कर्नाटक में देखिए सरकार है उनकी, लेकिन बीजेपी स्कोर कर गई। तेलंगाना में तो सरकार बनी थी, हमें तो लगा कि पूरी की पूरी सीटें आ जाएगी कांग्रेस की, लेकिन आधी सीटें ले ली, क्योंकि कांग्रेस ने बीआरएस जिसको जनता ने रिजेक्ट किया, उनकी नेताओं को अपने पार्टी में लाके टिकट दिया। ये इतना आत्मघाती काम किसने किया? कांग्रेस अंदरूनी लड़ाई से जो आपस में नेता निपटारा करते हैं, उस चक्कर में पार्टी को खत्म कर देते हैं। हरियाणा में जनता क्या चाहती थी, नतीजे क्या आ गए और इसके लिए जिम्मेदार कौन? मात्र आप मीडिया वालों को गाली नहीं दे सकते कि वो कांग्रेस को क्रिटिसाइज क्यों करते हैं। कांग्रेस का प्रदर्शन कब अच्छा रहा, मैं यही पूछ रहा हूं। आप देखिए जम्मू कश्मीर में देखिए, कांग्रेस छह सात पे है, नब्बे सीटों में छह सात पे आप वहां प्राइम प्लेयर थे, एक जमाने में आपकी सरकारें हुआ करती थी, और वहां सबसे बड़ी पार्टी आज नेशनल कॉन्फ्रेंस है। तो इतना बुरा हाल जम्मू कश्मीर में क्यों हुआ कांग्रेस?
कांग्रेस ने उसका आत्मावलोकन करना चाहिए। और फिर से जैसा महाराष्ट्र में जाट वर्सेस नॉन जाट हुआ है, वैसा हरियाणा, जैसा हरियाणा में वैसा महाराष्ट्र में मराठा वर्सेस ओबीसी करने का प्रयास किया जा रहा है।
हरियाणा।
लेकिन वो होगा नहीं, मैं जानता हूँ, क्योंकि महाराष्ट्र जो है वो एक पैचवर्क वाले स्टेट है, मतलब संयुक्त महाराष्ट्र है, अलग अलग जगह से प्रांत में से टुकड़े हुए हैं। मुंबई प्रांत से पश्चिम महाराष्ट्र और कोकण आया, और सीपी बेरार से विदर्भ आया, निज़ाम से मराठवाड़ा आया। तो थोड़ा सा बिहेवियर अलग है, तासीर अलग है। विदर्भ में कांग्रेस का गढ़ है, तो मराठवाड़ा में कांग्रेस भी है, शिवसेना भी है और भाजपा भी है। भाजपा उत्तर महाराष्ट्र में है, लेकिन मुंबई में और कोकण में शिवसेना है, पश्चिम महाराष्ट्र में शरद पवार है। तो बीजेपी हर जगह पे अपने पैर तो फैला रही है, लेकिन महाराष्ट्र में वो एंटी इनकम्बेंसी है जो हरियाणा में नहीं थी। हरियाणा में उन्होंने चौटाला की पार्टी स्प्लिट हुई थी, एक धड़े ने सरकार को समय दिया, वो धड़ा समाप्त हुआ। जो चौटाला का धड़ा बीजेपी के साथ गया था वो एक सीट भी नहीं निकाल पाया, तो लोगों ने रिजेक्ट किया बीजेपी के साथ जाने पे। वही रिजेक्शन महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे या अजित पवार को यदि मिलता है तो ये बीजेपी के लिए बड़ा लॉस होगा, क्योंकि बीजेपी ने 120 सीटें भी लड़ी, तो बाकी जो 288 में से सीटें हैं वो एकनाथ शिंदे और वो लड़ेंगे, अजित पवार लड़ेंगे, यदि उनका स्कोर बुरा। अच्छा, दूसरी बात है, बीजेपी की अंदरूनी झगड़े बहुत है महाराष्ट्र। जितने बाहर के लोग हरियाणा में बीजेपी में आए होंगे, उससे कई गुना ज्यादा लोग बीजेपी में बाहर से आए हुए हैं। इसलिए पुराने और नए का संघर्ष है, ऐसे कई फैक्टर्स हैं। और दूसरी बात है, यहाँ सिर्फ कांग्रेस और बीजेपी थी, वहाँ कांग्रेस और बीजेपी नहीं, वहाँ कांग्रेस तीसरे नंबर पे, वहाँ उनकी मेजर लड़ाई शरद पवार के साथ है, उद्धव के साथ है, और तीसरे नंबर पे कांग्रेस है।
यही हम वानखेड़े सर देखते आए हैं कि जहां-जहां भारतीय जनता पार्टी की लड़ाई शायद सीधे तौर पर कांग्रेस के साथ है, वहां भारतीय जनता पार्टी बढ़त बना करके सरकार बना ली, लेकिन जहां रीजनल पार्टीज है वहां पर बीजेपी को कहीं ना कहीं मुंह की खानी पड़ती है। क्या वही दोबारा महाराष्ट्र में होने जा रहा है?
महाराष्ट्र में वही होते दिखाई दे रहा है, लेकिन हरियाणा के बाद कांग्रेस ने अपना रवैया सुधारना चाहिए। अब हास्यास्पद बात यह है आदित्य जी, कांग्रेस ने अभी ऑब्जर्वर भेजे हैं, बड़े बड़े नेताओं को भेजा है, बघेल को भेजा है, अशोक गहलोत को भेजा है। ये कौन लोग हैं? इन्होंने अपनी पार्टी अपने राज्य में डुबाई। उन परफॉर्मर को भेजो जिन्होंने परफॉर्म किया है, जो जानते हैं चुनाव जीतना किसको कहते हैं। कमलनाथ ने पूरी पार्टी का भट्टा डबा दबा दिया, अब कमलनाथ को भेजोगे तो क्या करेंगे वो? क्योंकि कांग्रेस के लिए ये फॉर्मेलिटी हो गई। गिने चुने एक 20-25 नेताओं के नाम हैं। किसी भी राज्य में चुनाव हुए वही स्क्रीनिंग कमेटी में जाते हैं, वही ऑब्जर्वर बन के जाते हैं, वही इंचार्ज रहते हैं, वही कैंपेन कमेटी देखेंगे।
ये एक राज्य में जो स्क्रीनिंग कमेटी का चेयरमैन है, दूसरे में ऑब्जर्वर जाएगा, इधर का ऑब्जर्वर उधर स्क्रीनिंग कमेटी के चेयरमैन हो जाएगा। हरियाणा में मुझे बताइए, दिल्ली के चुनाव जब थे विधानसभा के, तो चुनाव नहीं लड़ना पड़ेगा इस डर से माकन लंदन भाग गए थे। कुल मिला के वही 20 नाम 25 नाम घूमते रहते हैं।
लेकिन वानखेड़े जी, जो हमने
बीजेपी में अब हरियाणा में मुख्यमंत्री तय करना था, कौन गया? मोहनलाल यादव, जिसने 29 में से 29 सीटें दी बीजेपी को मध्य प्रदेश की, और साथ में अमित शाह ये गए। राजस्थान झारखंड में किसको भेजा इन्होंने? शिवराज सिंह चौहान। 29 सीटें देने में शिवराज जी का भी बहुत बड़ा हाथ था। और हेमंत विश्व शर्मा, जो पूरे नॉर्थ ईस्ट को बीजेपी की झोली में लाके डाला है। ऐसा नहीं आपके पास परफॉर्मर नहीं है, परफॉर्मर है, लेकिन उनको फिर आप गला देते हैं। जिस आदमी ने परफॉर्म किया उसको आप घर भेज देते हैं। बताइए, जिस व्यक्ति ने दो ढाई साल इंचार्ज करके जम्मू कश्मीर पे काम किया हो, चुनाव के टाइम पे आपने किसी और को भेज दिया जिसको पहले दिन से होमवर्क करना है। जो अध्यक्ष था आपने चुनाव के बीच में उसको हटा दिया, तो नया अध्यक्ष क्या संभालेगा, क्या चुनाव लड़ेगा? तो फिर आप सिंगल डिजिट भी आएंगे ना। दुर्भाग्य है कि इंडिया गठबंधन का नेतृत्व कांग्रेस कर रही है और कांग्रेस अपने आप को देखने को ही तैयार है।
वानखेड़े सर, हरियाणा चुनाव में हमने एक चीज और देखा था कि नरेंद्र मोदी हो, गिने चुने यात्रा उन्होंने किया था, रैलियां की थी। नरेंद्र मोदी को, शाह को भी कई हद तक जो है हरियाणा चुनाव से दूर रखा गया था। खासकर नरेंद्र मोदी की गारंटी पर हरियाणा चुनाव में बात नहीं की जा रही थी।
नहीं नहीं,
उसके बाद हरियाणा जी
देखिए, जैसे 2024 के लोकसभा चुनाव के निर्णय आए, मोदी और मोदी की गारंटी दोनों बैकफुट पे चले गए और एक nda की जीत है, nda गठबंधन की जीत है, भारी जीत है, ये बोलना शुरू कर दिया। क्योंकि nda का कुनबा 290 तक जाता है, बीजेपी 270 तक भी लाले पड़ गए थे। तो उन्होंने 2024 के चुनाव के निर्णय के बाद ही मोदी की गारंटी, मोदी की सरकार, मोदी है तो मुमकिन है, इन सारे चीजों को स्टोर रूम में रख दिया।
जी, यही सवाल था, क्या यही इसी को दोहराया जाएगा महाराष्ट्र में कि मोदी की गारंटी नहीं?
वो मोदी की गारंटी नहीं करेंगे, वो महाविकास आघाड़ी nda की बात करेंगे,
महायुति गठबंधन।
हाँ,
और क्या इस बार आरएसएस जो है, जिन्होंने लोकसभा चुनाव में पूरी तरीके से हाथ खींच लिया था, क्या आरएसएस इस बार महाराष्ट्र चुनाव में बीजेपी का साथ दे रही है?
देखिए, आरएसएस साथ देगी, लेकिन फिर आरएसएस तब साथ देगी जब उम्मीदवारों का चयन फाइनल होगा। यदि आपने बाहरी लोगों को ज्यादा टिकट दिए तो फिर आरएसएस उनके लिए कैसा काम करेगी,
हम्म।
जो कल तक कांग्रेस में थे उनके लिए कैसा काम करेगी। तो आरएसएस भी वेट एंड वॉच पे है। संघ को कितनी तवज्जो दी जाती है ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जेपी नड्डा ने तो कह दिया था कि हमको संघ की जरूरत नहीं है।
हाँ, क्योंकि लोकसभा चुनाव में महाराष्ट्र में जिस तरह से बीजेपी हारी थी उसके पीछे आरएसएस का अच्छा खासा हाथ रहा है, ये माना जाता है।
यकीनन जब आप कही दोगे पब्लिकली कि हमें संघ की जरूरत नहीं है, तो फिर संघ क्या क्यों जबरदस्ती बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना जैसी बात होगी, क्यों जाएगा? तो संघ अपना अलग रहेगा।
और दूसरा सवाल ये है जी वानखेड़े सर, क्या सीट बंटवारे को लेकर के महायुति गठबंधन में यानी शिव, शिवसेना, अजित पवार वाली एनसीपी और भारतीय जनता पार्टी में बात बन पा रही है? क्योंकि अमित शाह लगातार दौरे पे दौरा कर रहे हैं महाराष्ट्र का।
सीट शेयरिंग में ऐसा है, सबसे ज्यादा सीटें बीजेपी चाहती है और एकनाथ शिंदे का प्रपोजल ये था कि सबसे ज्यादा सीटें आप मुझे दे दीजिए, क्योंकि आपके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है। लोकसभा के नतीजे देखा जाए तो सबसे बढ़िया स्ट्राइक रेट nda गठबंधन में एकनाथ शिंदे का रहा। पंद्रह सीटों पर लड़े, सात सीटें जीती। अजित पवार चार सीटों पर लड़े, मात्र एक सीट जीत पाए। तेईस सीटों पे बीजेपी लड़ी, मात्र नौ सीटें जीती। तो एकनाथ शिंदे का कहना है मेरा स्ट्राइक रेट अच्छा है, लोग आपको रिजेक्ट कर रहे हैं, आप मुझे ज्यादा सीटें देंगे तो ये गठबंधन के लिए अच्छा होगा और मेरा नाम यदि मुख्यमंत्री पद के लिए रखोगे तो वो ज्यादा अच्छा होगा। लेकिन अमित शाह जी ने उनको उल्टा प्रपोजल दिया, आपको सीटें तो हम कम ही देंगे, लेकिन पहले आप जो आपके विधायक है इनको बदलो, क्योंकि जिन विधायकों के भरोसे आप चुनाव लड़ रहे थे और सरकार बनाई, अब वो विधायक विधायक में से बहुत सारे लोग हारेंगे क्योंकि जनता उनके खिलाफ है। तो ये ये क्या है, चेस का गेम चल रहा है, एक दूसरे को शाहमात शाहमात चल रही है। अभी हाल ही में जब रिपोर्ट कार्ड इन्होंने पेश किया दो दिन पहले, तब पत्रकारों ने पूछा देवेंद्र फडणवीस को कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा, तो उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री तो ऑलरेडी है हमारे पास, एकनाथ शिंदे की तरफ हाथ दिखाया, लेकिन ये नहीं कहा कि अगला चुनाव उनके नेतृत्व में होगा। अमित शाह जी कहते हैं कि देखिए हमने बड़ा बड़े लोगों को शहीद करके, अरमानों को हमारे शहीद करके एकनाथ जी को हमने मुख्यमंत्री बनाया। तो शहादत एक ही बार होती है, इसका मतलब एकनाथ शिंदे भी कमिटल नहीं है। एकनाथ शिंदे को पत्रकार ने पूछा तो उन्होंने कहा कि हमारा जो किया हुआ काम है यही हमारा मुख्यमंत्री है। अजित पवार तो बोल ही नहीं पा रहे बेचारे, क्योंकि इतने हाशिए पे चले गए हैं।
खबर यह भी है कि अजित पवार के विधायक विधायक भी टूट रहे हैं।
अजित पवार के विधायकों को गारंटी नहीं कि अजित पवार के नाम से वो जीत पाएंगे। सबसे बड़ा अदिति प्रॉब्लम यह है कि वोट ट्रांसफर होना चाहिए। गठबंधन तो ऊपर हो जाते हैं, नीचे कार्यकर्ताओं का गठबंधन होता है क्या, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। लोकसभा में एकनाथ शिंदे के वोट एकनाथ शिंदे के पास, बीजेपी के वोट बीजेपी के पास, ये वोट ट्रांसफर नहीं हुए एक दूसरे के। और वो स्थिति और बेकार हो गई क्योंकि एकनाथ शिंदे के लगातार लोग, मंत्री, विधायक अजित पवार के खिलाफ बहुत बुरी तरह से आक्रामक हो गए थे। अजित पवार के लोग उनके तरफ आक्रामक हो गए थे। ऐसे में कैसा वोट ट्रांसफर होगा जब इतनी गंदगी हो गई दोनों पार्टियों के बीच में। बीजेपी ने तो किया, एक विधायक जो पूर्व विधायक था विदर्भ का, उसने बोला कि हमारा तो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ही होगा, हम नहीं मानते एकनाथ शिंदे को। तो पार्टी ने उसको छह साल के लिए बाहर कर दिया। तो कम से कम मैसेज जाता है कि बीजेपी के नेता बहुत नाराज हो जाते हैं यदि आप एकनाथ शिंदे के खिलाफ बोलोगे तो। तो एक मैसेज जाता है तो कार्यकर्ता एक होता है। ऐसा मैसेज एकनाथ शिंदे ने तो नहीं दिया कि दादा के खिलाफ कोई बोला तो मैं निष्कासन कर दूंगा, नहीं, दादा ने बोला। तो कुल मिलाकर घमासान तो है। दूसरी तरफ जो महाविकास आघाड़ी है वहां मेरे हिसाब से करीब करीब दो सौ बीस सीटों के आसपास का फाइनल हो गया है। उसमें सबसे ज़्यादा सीटें पचासी के आसपास, पचासी से नब्बे के आसपास कांग्रेस को मिली है और साठ से पैंसठ के बीच में उद्धव ठाकरे और साठ के पैंसठ के बीच में शरद पवार की सीटें हैं। बाकी सत्तर पचहत्तर सीटें बची है, उसका भी मुझे लगता है एक दो दिन में निपटारा हो जाएगा। दो चार सीटें होगी जहाँ फ्रेंडली कॉन्टेस्ट भी होगी, क्योंकि कुछ जगह पे तीन पार्टियां हैं, दो सौ अट्ठासी सीटें हैं, तो तीन चार तो सीटें ऐसी होगी जहाँ कुछ गड़बड़ हो सकती है। लेकिन by and large seat sharing हो गया है।
जी बिल्कुल।
और मुख्यमंत्री कौन, ये उद्धव ठाकरे ने बोल दिया कि मुख्यमंत्री पद महत्वपूर्ण नहीं है, जीत महत्वपूर्ण है। शरद पवार ने बोल दिया कि चुनाव के नतीजे आने के बाद ही तय होगा मुख्यमंत्री कौन होगा। उसके बाद जो पृथ्वीराज चव्हाण है कांग्रेस के, उन्होंने कह दिया कि यहाँ बड़ा भाई छोटा भाई कोई नहीं है, तीनों हम भाई हैं और ये हम बाद में तय करेंगे। लेकिन होता क्या है, ये लोग तो चुप है, लेकिन शिवसेना से संजय राउत चिल्लाना शुरू कर देते, उद्धव ही बनेंगे, तुरंत नाना पटोले बोलते फिर हमारा क्यों नहीं बनेगा। तो इससे लोगों के बीच में एक मैसेज गलत जाता है। दूसरी बात, चुनाव आयोग ने इतने बिल्कुल पॉइंट पे चुनाव करवाए हैं कि चुनाव के नतीजे आने के बाद तेईस तारीख को नतीजे हैं, पच्चीस तारीख को विधानसभा का समय समाप्त होता है।
हम्म।
यदि 23 तारीख को नतीजे आए, 24 तारीख तक सर्टिफिकेट मिले, तो 25 तारीख तक राज्यपाल के पास जाना होगा, जो भी सत्ता में आएगा सत्ता सरकार बनाने के लिए। यदि वो नहीं गया तो राष्ट्रपति शासन लागू होगा, और एक बार राष्ट्रपति शासन लागू होगा तो वो कब, फिर छह महीने के लिए तो मिनिमम, फिर कोर्ट के चक्कर लगेंगे, फिर ये लोग कोर्ट जाएंगे, वहां ऑपरेशन कमल होगा। तो चुनाव के नतीजे नहीं, चुनाव के नतीजों के बाद तुरंत सरकार बनाने के लिए एक घंटा है मात्र, एक दिन है मात्र। उस एक दिन में फैसले नहीं हुए तो फिर राष्ट्रपति शासन लागू होगा, क्योंकि वो कॉन्स्टिट्यूशनली अलाउ नहीं कर सकते कि हाउस खत्म हो गया और और कोई है नहीं।
मतलब हर जगह से मौका छोड़ा गया है ताकि अगर बीजेपी या महायुति गठबंधन चुनाव हार भी जाए तो उनके पास बेहतरीन तरीका हो ताकि वो राष्ट्रपति शासन लागू करके सब कुछ अपने हाथ में रख सके। वानखेड़े जी, बहुत बहुत शुक्रिया देशनीति के मंच पर हमारे साथ जुड़ने के लिए। धन्यवाद सर।